हेलो एवरीवन, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Ragini Silai center में। मैं हूं रागिनी शर्मा और आज मैं आप लोग को बताने जा रहा हूं एक छोटे से रुमाल से पाउच बनाने का तरीका। एक छोटे से रुमाल से पाउच कैसे बनाया जाता है। यहाँ देखिए, एक हम छोटा सा रुमाल ले लिए हैं, जो कि हमारा रुमाल ये साढ़े दस इंच का है। कोई ज़रूरी नहीं कि आप रुमाल से ही बनाएं, आप कपड़ा से भी बना सकती हैं। उसमें अस्तर देने के लिए एक कैरी बैग हम ले लिए हैं, जिससे कि हम इसका अस्तर निकालेंगे, नीचे वाला भाग। आप लोग चाहे तो इसके साथ कपड़ा भी डाल सकती हैं या आप लोग इसके साथ बकरम का भी यूज कर सकती हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि कैरी बैग ही डालना है, लेकिन मैं इसे डाल रही हूँ। कटिंग करके चारों तरफ से बराबर कर लेंगे। यहाँ देखिए, इसे चारों तरफ से बराबर कर दिए हैं। वीडियो को शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा, तभी आप लोग को समझ में आएगा कि पाउच कैसे तैयार हुआ। यहाँ से डेढ़ इंच नाप करके कटिंग करके निकाल लेंगे। ये डेढ़ इंच हम साइड में जो पाउच बनाएंगे उसका डोरी के लिए निकाल रहे हैं। इसमें से कपड़े को हम रख लेंगे और अस्तर को हटा देंगे। यहाँ देखिए, डबल हमारा कैरी बैग है, ऊपर से कपड़ा है यानी कि रुमाल। इस तरीके से चारों तरफ से इस पे सिलाई चला देंगे ताकि नीचे का अस्तर और कपड़ा एक में दोनों सट जाए। यहाँ पिन खोस देंगे ताकि सिलाई चलाने में हमारा कपड़ा इधर उधर ना घसके और आसानी से आप सिलाई चला सकें। अब इस पे चारों तरफ सिलाई चला देंगे। यहाँ देखिए सिलाई हो गया। अब इस पिन को हटा लेंगे।
चारों तरफ़ से हमारा बराबर है। थोड़ा थोड़ा जो इधर उधर है उसे कटिंग करके और बराबर कर देंगे। अब हम आप लोग को बताते हैं यहाँ चैन लगाने का तरीका। चैन कैसे लगाया जाता है? यहाँ देखिए, चैन को पहले सीधा की ओर रखेंगे, उसके बाद इस तरीके से आराम से पलट देंगे और यहाँ सिलाई चला दीजिए। पिनअप कर दीजिए ताकि चैन इधर उधर ना घसके। जैसे अब वहाँ की उसी तरीके से दूसरे साइड भी पकड़ के चैन को और सिलाई चला देना है। आप चैन को आगे पीछे करके चला सकती हैं ताकि इधर उधर ना हो। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे, आगे वो नीचे की ओर चला जाए और ऊपर में सिलाई देंगे। दोनों साइड में सिलाई लगा देंगे। इस तरह से ऊपर सिलाई चलाने वाला भी चैन जो है वो अच्छे से सिलाई हो जाएगा और मजबूती भी आएगा। यहाँ देखिए हम सिलाई चला दिए, अब चैन को बंद करके देख लेंगे और इसे बीचों बीच इस तरीके से फोल्ड करके रखेंगे। अब यहाँ हम कटिंग करके चैन को निकाल लेंगे, जो बड़ा चैन है बराबर कर देंगे और यहाँ उसे सिलाई करके बाँध देंगे। अब देखिए ये जो कपड़ा हम निकाले थे साइड से डेढ़ इंच का, उसे फोल्ड करके डोरी बना देंगे इसका। यहाँ देखिए हमारा डोरी तैयार हो चुका है। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा कि इसे कैसे सिलाई करना है, वो चीज़ हम बताएँगे। सबसे पहले तो इसे पलट दीजिए आप, यानी कि उल्टा कर दीजिए। इसको बीचों बीच सेट करके रखिए, पिनअप कर देंगे ताकि इधर उधर ना घस के बीच में ही रहे।
अब यहाँ ध्यान दीजिएगा कि चैन के साइड साइड कितना इंच का कपड़ा बचा हुआ है। बीच में हमारा चैन है तो किनारे कितना बचा है? दो इंच। तो हम बीच में एक इंच पर टिक लगाएँगे। एक इंच इस साइड भी, यानी कि दो इंच बचा है तो आधा एक इंच पर टिक लगाएँगे। अब इस तरीके से इसको यहाँ ध्यान दीजिएगा आप लोग, ऐसे अंदर की ओर ले जा करके एकदम चैन के पास उसे सटा देना है और इस तरह से पिनअप कर देना है। चारों साइड में आपको इसी तरीके से करना है। यहाँ देखिए, इसे अंदर की ओर घुसा देंगे बीच में, पर यहाँ ध्यान देना है कि इसे तिरछा पकड़ के रखना है, सीधा नहीं रखना है। इसका मुंह के पास थोड़ा तिरछा करके ही रखना है और बीच में जहाँ चैन है वहां पर इसे सेट कर देना है इस तरीके से। अगर मेरा वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो मेरा वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ देखिए हमने चारों तरफ से पिनअप कर लिया है। अब यहाँ पर सिलाई चला देंगे। यहाँ देखिए हम सिलाई चला दिए और पाउच हमारा तैयार हो गया। इसमें आप पेंसिल, पेन कुछ भी रख सकते हैं। तो कैसा लगा हमारा वीडियो आप लोग ज़रूर बताइएगा। Bye bye.